आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, हमें क्वेश्चन दिया गया है small cube of mass m slides down a circular path with of radius r cuts into a large block of mass m as is shown in the figure. M rest on the table and book both blocks move without friction. The blocks are initially at rest and m starts from the top of the path. Find the horizontal distance from the bottom of the block where cubes hit the table. तो यहाँ पर क्वेश्चन हमें क्या कहना चाहता है कि यहाँ पे हमारा m मास है, ये क्या करता है कि यहाँ से स्लाइड करता है, ये दोनों फ्रिक्शनलेस है, तो यहाँ से देखो ये स्लाइड कर रहा है, तो ये यहाँ से जब वेलोसिटी यहाँ पर कुछ हो जाएगी उसके बाद ये क्या करेगा, ये इस ग्राउंड को हिट करेगा। तो ये हमें h कैलकुलेट करना है कि ये डिस्टेंस s बराबर कितना होगा। तो यहाँ पर देखो हमारे जो यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी इसकी कितनी है, जीरो, लेकिन जो यहाँ पर होगा इस समय जो पॉइंट होगा हमारा, उस समय मोमेंट ऑफ उस समय हमारा जो देखो यहाँ से और यहाँ तक चला तो इसकी वेलोसिटी में अंतर आएगा, मतलब कि काइनेटिक एनर्जी अंतर आएगा, वो चेंजेस किसके कारण आया, यहाँ से और यहाँ से जो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आया उसके कारण इसे एक काइनेटिक एनर्जी मिलेगी। तो kinetic energy is equal to kinetic energy is equal to potential difference, potential energy. तो ये पोटेंशियल एनर्जी होगी हमारी, तो पोटेंशियल एनर्जी हमें पता है कि यहाँ देखो एम जी यहाँ से और यहाँ से यहाँ तक आया तो कितना हुआ एम जी आर, तो एम जी आर हो गई हमारी पोटेंशियल एनर्जी। और काइनेटिक एनर्जी की बात करते हो तो यहाँ पर हाफ एम हमारा मास है और वी स्क्वायर, यहाँ पे स्मॉल we ले रहा हूँ इसकी वेलोसिटी। अब बात करता हूँ यहाँ पर एक और इक्वेशन, ये हमारी इक्वेशन फर्स्ट है। अब इक्वेशन सेकंड की बात करता हूँ कि ये दोनों फ्रिक्शनलेस है, फ्रिक्शनलेस सरफेस ये भी है और फ्रिक्शनलेस ये भी है, ये वाला सरफेस। तो यहाँ पर हो क्या है, मोमेंट ऑफ कंजर्वेशन लगेगा क्योंकि स्टार्टिंग में इसकी वेलोसिटी शून्य थी, जीरो थी, तो moment of, momentum of conservation. अब मोमेंटम ऑफ कंजर्वेशन क्या कहता है कि मोमेंटम ऑफ कंजर्वेशन के लिए जो स्टार्ट एम वी मतलब कि ब्लॉक का जब यहाँ पर पहुँच जाएगा तो उस समय जो वेलोसिटी होगी तो ये क्या करेगा, ये भी पीछे की तरफ जाना स्टार्ट कर देगा, तो यहाँ पर m और कैपिटल वी इसकी वेलोसिटी होगी। तो यहाँ पे कैपिटल वी क्या है, ब्लॉक, बड़े ब्लॉक की जो वेलोसिटी है वो कैपिटल वी है, और स्मॉल we क्या है, यहाँ पर छोटा ब्लॉक मान लो कि यहाँ पर पहुँच गया तो ये स्मॉल we उसकी वेलोसिटी है, ये m हो गया। तो ये मोमेंट ऑफ कंजर्वेशन भी हो गया। यहाँ से देखो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से मैं क्या कर सकता हूँ कि यहाँ पर देखो m से हमारा ये m कट गया, तो यहाँ से स्मॉल we का जो वैल्यू आ गया वो कितना आ गया, रूट टू जी आर. यहाँ पर रूट टू जी आर मतलब कि जो वेलोसिटी आई हमारी रूट टू जी आर आ गई है। अब देखो हमें जो यहाँ पूछा है कि ये कितना डिस्टेंस कवर करेगा, तो यहाँ से देखो हमारा distance is equal to, distance is equal to V one, V one velocity से आगे जा रहा होगा ये वाला, ठीक है। लेकिन इसका अगर इसके रिस्पेक्ट में हम वेलोसिटी देखें तो यहाँ पर जो कंप्लीट वेलोसिटी होगी मतलब कि ये, ये जितना ये आगे चलेगा उतना ही ये भी पीछे चला जाएगा तो वो वाली डिस्टेंस भी हमें कवर करनी पड़ेगी यहाँ पर तो वो वाली डिस्टेंस भी यहाँ पर कवर करनी पड़ेगी तो ये वेलोसिटी मतलब कि टी टाइम में अगर हिट कर रहा है तो इतने टाइम में वी वेलोसिटी से ये चलाई और पीछे वाली वेलोसिटी भी इसे काउंट करनी पड़ेगी तो प्लस वी तो इतनी वेलोसिटी मुझे मिल जाएगी, उसके कारण ये डिस्टेंस कवर होगी। तो v प्लस का कैपिटल V इंटू मान लो कि टी टाइम इसे हिट करने में लगा तो टी टाइम हो गया। ठीक है, अब टी टाइम कितना होता है? तो टी टाइम हमें पता ही है कि t is equal to time is equal to कितना होता है? Root two h upon g. अब यहाँ पे देखो टू एच की वैल्यू क्या पे है? देखो ये यहाँ से और यहाँ तक की डिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो यहाँ से और यहाँ तक की डिस्टेंस है r upon two divide by g. तो यहाँ से टू से टू कट गया, यहाँ पर आर अपॉन जी निकल आया हमारा टाइम। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इक्वेशन थर्ड है हमारी, और अब इक्वेशन थर्ड में मैं टी की वैल्यू रख देता हूँ। तो फाइनल हमारी जो इक्वेशन है, फाइनल इक्वेशन थर्ड, उसमें क्या करूँगा, बस हमें वैल्यू डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है, s is equal to हमें v प्लस वी, तो v प्लस का कैपिटल V की वैल्यू अगर रखना चाहूँ तो मैं कैसे रख सकता हूँ इसे, कैपिटल V बराबर m divide by capital M और ये v। तो यहाँ पर मैं रख देता हूँ कि m स्मॉल और कैपिटल M और यहाँ पे स्मॉल v, और t की वैल्यू भी रख देता हूँ, तो ये t की वैल्यू यहाँ पर रखी तो रूट आर अपॉन जी। तो यहाँ से s की वैल्यू जो हमें कैलकुलेट करनी है वो कितनी है कि यहाँ पर हमारा कॉमन क्या आ जाएगा v, और यहाँ पे हमें रूट आर जी इस तरफ है हमारे पास, और हमारे पास क्या है वन प्लस का m अपॉन m, तो कैपिटल M ऊपर चला जाएगा प्लस m और डिवाइड बाई m। तो एलसीएम लेने के बाद हमारे पास ये सब कुछ आ गया। तो अब उसके बाद क्या होगा हमारा कि v की वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ, हमें पता ही है कि v की वैल्यू कितनी हो गया। यहाँ पे देखो फर्स्ट इक्वेशन हमारी जो कैलकुलेट की थी v की value root two g r है, तो यहाँ पर v की वैल्यू पुट की तो रूट टू जी आर और ये आर अपॉन जी है, और ये कैपिटल M स्मॉल m बटा कैपिटल M। तो यहाँ से देखो आर आर है तो आर हमारा आर बाहर आ गया, तो यहाँ से देखो जी से हमारा जी कैंसिल हो गया और रूट में टू है, और यहाँ पर हमारा क्या बचा capital M plus small m divide by capital M। तो ये हमारी डिस्टेंस आ गई फाइनल जो कि हमें कैलकुलेट करनी थी। तो यहाँ से और यहाँ तक की जो डिस्टेंस एस हमें पूछी थी वो क्या है, root two r into capital M small m divide by capital M. तो ये हमारी डिस्टेंस होगी जो हिट करेगा बॉटम को, ब्लॉक को, वेयर क्यूब हिट्स। तो ये हमारा फाइनल आंसर भी हो गया। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।